प्यारे बच्चों नमस्कार। मैं लूनेश कुमार वर्मा, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपैरी, जिला रायपुर से आपके बीच उपस्थित हुआ हूँ कक्षा सातवीं विषय हिंदी को लेकर। प्यारे बच्चों, आज हम अध्ययन करेंगे एक छत्तीसगढ़ी पाठ मितानी का। जैसा कि आप सभी जानते हो, हमारी छत्तीसगढ़ की संस्कृति में अलग-अलग रीति रिवाज, परंपरा आदि सदियों से मनाए जाते रहे हैं। ऐसे ही हमारी संस्कृति में जो विभिन्न संबंध हैं और विभिन्न संबंधों की गरिमा है, उन गरिमाओं का भी निर्वहन सदियों से किया जाता रहा है। हमार देश के संस्कृति में मितानी के अब्बड़ महत्तम है। राम सुग्रीव और कृष्ण सुदामा के मितानी के बारे में तुमन जानत होहू। वैसे तो मिलैया जुलैया मनखे मन के बीच में मितानी हो ही जाथे, पर छत्तीसगढ़ में मितानी के एक नवा रीत हवय, वो आए मितानी बदे के परंपरा। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं, यहाँ हमारे छत्तीसगढ़ में जो मितान बदने की परंपरा है, ये हमारे समाज में जो विभिन्न संबंध हैं उन संबंधों से अलग हटकर यह संबंध है और यह संबंध अन्य संबंधों से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस संबंध में जिसको हम खून का रिश्ता कहते हैं वो रिश्ता नहीं होता है, इसमें जाति पाति का बंधन नहीं होता है। जिन व्यक्तियों के विचार आपस में मिलते हैं, जो एक दूसरे के सुख दुख में सहभागी बनने का संबंध रखते हैं, एक दूसरे के सुख दुख में समभाव रहते हैं, अर्थात एक दूसरे के सुख दुख में वे हाथ बटाते हैं, वे मितान बनते हैं। और मितान बनने के लिए अलग-अलग तरह की रीति यहाँ प्रचलित है। ऐसे ही भोजली या जंवारा के माध्यम से भी लोग मितान बदते हैं। ये परंपरा हमारे छत्तीसगढ़ में विशेष रूप से देखने को मिलती है। ऐसे ही यदि हम इतिहास में बात करें तो आप देखते हैं राम और सुग्रीव की मित्रता।
जग प्रसिद्ध है। ऐसे ही कृष्ण और सुदामा की मित्रता, इसके विषय में हम सब जानते ही हैं। ऐसे ही हम जब अपने आसपास देखते हैं, अपने समाज में देखते हैं, तो वहाँ भी इस तरह के मितान बदने की परंपरा हमें आज भी देखने को मिलती है। और जब ये मितान आपस में बद लेते हैं, जैसे मितान बनने को मितान बदना कहा जाता है यहाँ। और जो आपस में मितान बन जाते हैं वे एक दूसरे को नाम से संबोधित नहीं करते हैं, वे उन्हें मितान करके ही संबोधित करते हैं। और ये केवल दो व्यक्तियों का ही संबंध नहीं होता है, अपितु इनमें दोनों व्यक्तियों के परिवारों का भी आपसी संबंध होता है। न केवल व्यक्ति तक संबंध होता है, अपितु घर के जो बड़े बुजुर्ग होते हैं वे भी इस संबंध को मानते हैं। न केवल बड़े बुजुर्ग अपितु जो बच्चे हैं वे भी इनको मानते हैं। अर्थात ये जैसे हमारा मानवीय संबंध होता है, पारिवारिक संबंध होता है, इस तरह का ये एक पारिवारिक संबंध स्थापित होता है मितान बदने की परंपरा से। मितानी के नता ह कई पीढ़ी के नता आय। मितान बदैया के लइका और नाती नतुरा मन घलो ये नता ला बड़ मान देथे। मितान के विपत्ति में सहायता करना सबले बड़का धर्म आय। अर्थात जब हम मितान बदते हैं तो केवल व्यक्तियों का संबंध नहीं है, बल्कि इसमें मितान बदने वाला व्यक्ति तो अपने मितान से मितान कहकर तो संबंध स्थापित करता ही है, पारिवारिक संबंध तो स्थापित करता है, साथ साथ उनके जो बच्चे हैं, बच्चों के जो बच्चे हैं और उनके भी जो बच्चे हैं, इसी को कहा गया नाती नतुरा। तो इन सब के बीच में उस संबंध का निर्वहन किया जाता है, पालन किया जाता है। और ये जो मितान होते हैं वे क्या करते हैं, ये विपत्ति में, सुख में तो काम आते ही हैं और दुख में भी ये बिल्कुल अन्य संबंधों से पहले आकर खड़े होते हैं। अर्थात मितान की विपत्ति को अपनी विपत्ति मानने की परंपरा है। ये जो मितान बदते हैं वे मानते हैं। आवव अइसने एक ठन लोक कथा पढ़थन जेमा केछुआ अउ मंजूर के मितानी के बारे में बताए गए हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ एक प्रश्न उठता है, लोक कथा किसे कहते हैं? क्या होगा उत्तर? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, लोक कथा उस कथा को कहते हैं जो लोक में प्रचलित होता है। ध्यान दीजिएगा, यहां पर लोक और लोग दोनों में भेद है। लोग कहते हैं तो ये केवल मनुष्य से संबंधित होता है, लेकिन जब हम लोक कहते हैं तो इसमें चराचर जगत, ये सबका समाहित रूप होता है। अर्थात लोग जो हैं वे सीमित क्षेत्र में होते हैं, जबकि लोक का क्षेत्र जो है व्यापक होता है। तो ऐसे ही एक लोक कथा है और लोक में तरह तरह की कथाएं हैं। इसे, इसमें मनुष्यों की कथाएं हैं, पशु पक्षियों की कथाएं हैं। तो ऐसे ही आज हम जिस लोक कथा की चर्चा करने जा रहे हैं वह आधारित है केछुआ, जिसे हम कछुआ या कच्छप के नाम से भी जानते हैं, और मंजूर, मंजूर जिसको हम मयूर या मोर के नाम से जानते हैं। तो केछुआ और मयूर के मितानी के विषय में, अर्थात इनके बीच में किस तरह से मितान का संबंध बनता है और वे इस संबंध को किस तरह से निर्वहन करते हैं, इसके विषय में इस लोक कथा पाठ में आज हम पढ़ेंगे, जानेंगे। तरिया आप सभी जानते हैं, छत्तीसगढ़ के वासी हैं और छत्तीसगढ़ की परंपरा में जो तरिया है या तालाब जिसको हम कहते हैं उसका बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। ऐसे ही तरिया के निर्मल पानी में खोखमा के सुघर सुघर फूल फूले रहे, जैसे आप मतलब चित्र में दिखा थे। सुघर सुघर मतलब सुंदर सुंदर, खोखमा अर्थात कमल के फूल। देखो चित्र में बढ़िया सुंदर सुंदर आपको सफ़ेद और गुलाबी दोनों रंग के दिखाई दे रहे हैं, कहीं कहीं लाल रंग का भी आपको दिखाई दे रहा है। तो ऐसा वो सुंदर सुंदर फूल वहां खिला हुआ था। फूल मां तितली और भौरा मन लुर लुर के गीत गावत रहे। देखिए बढ़िया सुंदर वातावरण है। तालाब, तालाब में वो खोखमा के फूल और फूलों में ये भौरा और तितली, ये जो क्या करते हैं, लुक छुप करते हुए अर्थात घूमते हुए इधर उधर गूंजते गुंजायमान होते हुए गीत गा रहे हैं। भौरों को आप लोगों ने सुना होगा, गुनगुन गुनगुन करते रहता है। तो तरिया के तीर, जैसे हम जानते हैं तालाब के विषय में जानते हैं, छत्तीसगढ़ के तालाबों के विषय में, तालाब का जो पार होता है इसको तीर कहा जाता है। तो तालाब के पार में, तालाब के किनारे में हम देखते हैं आम के पेड़ देखने को मिलता है, पीपल का पेड़ देखने को मिलता है, बरगद का पेड़ देखने को मिलता है, इसी तरह से और भी तरह तरह के पेड़ देखने को मिलते हैं। वैसे ही तरिया के तीर बर, पीपर, आमा, अमली के घन पेड़ रहे। घन मतलब घना, अर्थात बहुत ज़्यादा पेड़। तरिया के पार में देखते हैं हम बहुत सारे पेड़ होते हैं, कहीं कहीं तो बगीचा जैसा वातावरण देखने को मिलता है। तो ऐसे ही उस तालाब में बर का पेड़, पीपल का पेड़, आम का पेड़ और इमली के पेड़, ये जो है घन थे अर्थात बहुत अधिक थे। ओ तरिया में एक ठन कछुआ रहा है, केछुआ, केछुआ कहते हैं कछुआ को। तो वो तरिया में एक ठन केछुआ रहे, अर्थात रहे मतलब रहता था।
ओही तरिया पार के पीपर पेड़ मा एक ठन मंजूर घलो रहे। अब ये तालाब का पार, तालाब का किनारा, वहाँ एक पीपल का पेड़ था और वहीं एक ठन मतलब एक मंजूर मतलब मयूर भी रहता था। घलो, घलो का मतलब होता है भी। तो ए हर अर्थात मंजूर अर्थात मयूर तीर तखार के खेत खार में जाके चारा चरे और पीपर पेड़ में बसेरा करे। अर्थात तीर तखार मतलब पास के, पास के खेतों में जाकर वह चारा चरता था, दाने चुगता था। और पीपर का जो पेड़ है, पीपर मतलब पीपल, पीपल का जो पेड़ है इसमें आके वह बसेरा करता था, अर्थात पीपल पेड़ में वह रहता था। जब आसमान में करिया करिया बादर उमड़े घुमड़े त मंजूर ह अपन पाख ला छितरा के झूम झूम के नाचे। जैसे आप चित्र में देख रहे हो कैसे सुंदर मयूर जो है पंख फैलाए हुए नृत्य कर रहे हैं। एती हवा के पीपर पान झूम झूम के गीत गावे और ताली बजावे। जैसे हम आनंदित होते हैं तब क्या करते हैं, तालियां बजाते हैं। वैसे ही वे छोटे-छोटे जो पीपल के पत्ते हैं वे भी क्या करते हैं, जब आसमान में काला काला, करिया करिया मतलब काला काला, आसमान में जब काला काला बादल उमड़ता घुमड़ता है तब मयूर जो है नृत्य करता है अपने पंखों को फैलाकर छितराकर, और ऐसे में वो जो पीपल का पेड़ है उसके पत्ते भी हिलते हैं। तो यहाँ पर पीपल के पत्तों का जो हिलना है उनको यह कल्पना की गई है कि वे पत्ते जो है हिल हिल कर क्या करते हैं, मानो ताली बजा रहे हैं। पत्तों से सरसराहट की जो आवाज़ आती है उसको तालियों की आवाज़ कहा गया है यहाँ। केछुआ हा तरिया ले निकल के मंजूर के नाचा ला देख के मगन हो जाए। ये प्रतिदिन का कार्य था। कछुआ इस तरह से वो बादल जब भी आसमान में काला काला छाता था, मयूर जो है उस काले बादलों को देखकर वर्षा होगी यह अनुमान लगाकर वह नृत्य करने लगता था। पीपल के पत्ते जो है मानो ताली बजाकर उनका स्वागत करते थे। और ऐसे समय में कछुआ जो है तालाब से निकलकर मगन होकर अर्थात खुश होकर उस मयूर के नृत्य को देखता था। केछुआ ह मंजूर ला कथे, वाह भाई मंजूर, तैं तो बढ़िया नाचथस और तोर पांख हर बहुत सुघर सजे है, लगथे अगास के चंदा चंदैनी हर पांख म उतरे है। ऐसा कछुआ ने मयूर की प्रशंसा की। मयूर की प्रशंसा कैसे करेंगे? वास्तव में जब मयूर को हम नृत्य करते हुए देखते हैं तो बहुत सुंदर दिखाई देता है। उसके पंखों को हमने देखा है, कितने सुंदर रंग बिरंगे होते हैं, उसमें चांद जैसी आकृति होती है। देखिए आपको सुंदर सा चांद जैसी आकृति दिखाई दे रही है, ये मयूर पंख का है। तो ऐसे सुंदर सुंदर पंखों को देखकर कछुआ जो है उसकी प्रसन्नता करने लगता है। सुन के मंजूर ह मने मन मुचमुचाइस। मने मन मतलब मन ही मन, मुचमुचाइस मतलब हंसता है, मुस्कुराने लगता है। देखिए यह स्वाभाविक भी है, जब कोई हमारी प्रशंसा करता है तो हम आनंदित होते हैं, प्रसन्नचित होते हैं। ऐसे ही कछुआ के द्वारा मयूर की प्रशंसा किए जाने पर मयूर भी प्रसन्नचित होता है। मंजूर हर रोज पीपर के रुख ले उतर के तरिया के पार नाचे, केछुआ हर ओला मन भर देखय। मंजूर ह तरिया के पानी पी के पीपर पेड़ में बैठ के आराम करे। ऐसन तरह ले मंजूर और केछुआ में दोनों के पोठ मितानी हो गए। पोठ मतलब होता है बहुत। तो देखिए किस तरह से मित्रता हुई, दोनों रोज मिल रहे हैं। मयूर जो है क्या करता है, रोज नृत्य करता है और तालाब से निकलकर कछुआ जो है प्रतिदिन उसके नृत्य को देखता था। तो इस तरह से कछुआ के मन में मयूर के प्रति अर्थात मंजूर के प्रति प्रेम उमड़ आया और मयूर को भी लगता था कि अरे ये कछुआ रोज मेरा नृत्य देखता है, अर्थात मेरी तरफ आकर्षित होता है, वो प्रशंसा भी कर रहा है। तो इस तरह से देखिए वो उसके नृत्य को देखता है, उसको अच्छा लगता है और इनकी प्रशंसा किया जाना, मयूर की प्रशंसा प्रशंसा जब किया जाता है तो मयूर को अच्छा लगता है। तो इस तरह से कछुआ और मयूर दोनों में पोठ अर्थात पोठ का मतलब होता है बहुत या गाढ़ी मित्रता हो गई। एक दिन मंजूर ह मगन होके नाचत रहिस त केछुआ ह किहिस, मितान लकठा मा आके नाचो ना, काबर के तुहर नचाई हर मोला नीक लागथे, मन के आघात ले देखे चाहत हूं। ऐसा कछुआ ने मयूर से कहा। देखिए यहां पर शब्द आया है लकठा। लकठा का मतलब होता है तीर या पास या किनारा जिसको कहते हैं। ऐसे ही यहां पर शब्द आया है निक। निक का मतलब होता है सुंदर या अच्छा लगना। तो कछुआ जो है मयूर के सामने यह प्रस्ताव रखता है, कहता है कि मितान अर्थात मित्र, तुम पास में आकर नाचो ना। क्यों? क्योंकि मैं तुमको मन के अघाते तक अर्थात मन भरते तक नाचते हुए देखना चाहता हूँ। अर्थात तुम्हारे नृत्य से, तुम्हारा नृत्य जो मनमोहक होता है, अर्थात मन भर मैं तुम्हें नाचते हुए देखना चाहता हूँ, ऐसा कछुआ ने मयूर से कहा। मंजूर हा केछुआ के मया के गोठ ला टारे नहीं सकिस, क्योंकि वो भी उसको मितान कह रहा है और अब मितान की बात मितान कैसे टाले, तो इसलिए वो उसकी बात को टाल नहीं सका। और तीर में आके नाचे लगिस। अब उन्होंने कहा, मित्र की बात रखा उन्होंने, उसकी बात को टाल नहीं पाया और पास में आकर मंजूर जो है कछुआ के पास में आकर नृत्य करने लगा, नाचने लगा। अब ऐसने रोज हुआ है, ये प्रतिदिन का कार्य हो गया। मंजूर नाचे और केछुआ हर देखे, अर्थात एक मित्र जो है नृत्य कर रहा है और दूसरा मित्र जो है उसको प्रतिदिन देख रहा है, उसका उत्साहवर्धन करता है। तो ये दोनों मितान की आपस की बात है। ऐसा करते करते मितानी माँ मया के धार बोहाए लागिस। अर्थात इस तरह से उन दोनों का जो प्रेम है, प्रेम मया मतलब होता है प्रेम, उन दोनों का जो मया है वो मया की गंगा बोहाए लगी, अर्थात प्रेम की धारा बहने लगी। अर्थात उन दो, वो दोनों जो है एक दूसरे को देखे बिना नहीं रह सकते, इतना प्रेम हो गया था, क्योंकि ये प्रतिदिन का उनका कार्य हो गया। एक दिन संझा बेरा शिकारी आके उहाँ अपन फंदा ला फैला दिस। एला केछुआ और मंजूर नहीं जानिन, क्योंकि शाम के समय वह आया था और तब तक मयूर जो है नृत्य कर लिया था, वो अपने पेड़ में जाकर आराम कर रहा था, कछुआ भी पानी में चला गया था। ऐसे समय वो शिकारी आया और वहां अपना फंदा अर्थात जाल को फैला दिया। तो इस बात से वे दोनों अपरिचित थे। बिहिनिया ओमा मंजूर ह फंद गए। कैसे फंद गया? जब वह नृत्य करने के लिए आया तब वो देखता है उनके पंख जो हैं उस जाल में फंस चुके थे। अब तो मंजूर की करलाई हो गई, अर्थात करलाई मतलब उसके लिए दुख भरा दिन हो गया। अब वो केवल कलपने लगा, विलाप करने लगा। अपन मितान ल कथे, मयूर का मितान है कछुआ, तो मयूर ने कछुआ से कहा, मितान मोला बचावव, शिकारी आही तहाँ मोला मार डरही, तोर मितानी और मया म परान गंवा डारहूं तैसे लागथे, उबारे के कुछु उदिम करो। ऐसा मयूर ने कछुआ से कहा, क्योंकि वो जाल में फंस चुका था और जैसे ही शिकारी आएगा और उस जाल में फंसे हुए, फंदा में फंसे हुए मयूर को देखेगा तो निश्चित रूप से वो उसको मार डालेगा। तो ऐसी विकट स्थिति को देखकर मयूर कछुआ से अपने प्राण बचाने के लिए उपाय करने के, उदिम मतलब होता है उपाय, तो उपाय करने के लिए उन्होंने कहा। केछुआ बड़ चतुरा रहीस, ओहर हड़बड़ाइस नहीं, फंदा म परे मितान ल कथे, काही फिकर झन करो। केछुआ बड़ चतुरा रहिस, ओहर हड़बड़ाइस नहीं। देखिए, जब भी विपत्ति आती है हमको हड़बड़ाना नहीं चाहिए, जो, क्योंकि हम यदि हड़बड़ाते हैं तो निश्चित रूप से हमसे गलतियां होती हैं। वहाँ पर धैर्य की आवश्यकता होती है और उसी धैर्य का परिचय जब मयूर जो है फांदा में फंस गया था, तब कछुआ जो है उस चतुराई का परिचय देते हुए अपने अनुभव से काम लेता है और धैर्य रखने के लिए, धीरज रखने के लिए मयूर को भी कहता है, कहता है काही फिक्र झन करो, अर्थात कोई भी चिंता मत करो, फिक्र मत करो, धीरज बांधे रहो, अर्थात धैर्य रखे रहो। तुहला फांदा ले छोड़ा हूं। काबर छोड़ा हूं? काबर कि ते मोर मितान हरस, तुम मेरे मितान हो, तुम मेरे मित्र हो, इसलिए तुमको इस संकट से उबारना मेरा काम है, तुम घबराओ मत। संकट के बेरा मितान हर मितान के काम नहीं आइस त ओहर मितान नो है। और इस समय तुम संकट में हो और मेरे मितान हो, तो तुम्हारे संकट में यदि मैं काम नहीं आऊँगा तो मुझको मितान कहलाने का कोई अधिकार नहीं है, ऐसा कछुआ ने मयूर से कहा। एती दोनों मितान के गोठ होत हे अउ ओती शिकारी आगे। फांदा म फंदे मजूर ला धर के फांदा ले निकाले लगिस, त केछुआ ह शिकारी ला कथे, तैं तो मोर मितान ला फांदा म फोकट फंसाए हस, एला मार के का करबे? ऐसा कछुआ ने शिकारी से कहा। बच्चों, यहाँ पर एक शब्द आया है गोठ। गोठ का मतलब होता है बात। तो दोनों मित्र आपस में बात कर रहे थे, ऐसे में शिकारी आ गया और वो फांदा में फंदे हुए, जाल में फंसे हुए मयूर को निकालने लगा और निकाल के पकड़ने लगा। ऐसे समय में कछुआ जो है शिकारी से कहता है, क्या कहता है कि तैं तो मोर मितान ला फांदा म फोकट फंसाए हस, एला मार के काय करबे? अर्थात तुम मेरे मित्र को अपने जाल में व्यर्थ ही फंसाए हो, इसको मारने से आखिर तुमको क्या मिलेगा? अरे तुमको कुछ चाहिए होगा तो बता दो, उसकी व्यवस्था हम करेंगे, ऐसा कछुआ ने शिकारी से कहा। अतका मा शिकारी हर हाँसत कथे, फंसाते हो नहीं तो का करते हो, यह मोर धंधा आए, मैं शिकारी आऊं और मोर काम हरे शिकार करना, और शिकार करने के लिए मुझको जाल फैलाना पड़ता है, और वही जाल मैंने यहाँ इस तालाब के पार में फैलाया था जिसमें ये मयूर जो है, मंजूर जो है फंसा है, तो ये मेरा धंधा है। एला मारा नहीं, इसको मैं मारूंगा नहीं, इसको केवल जाल से निकाल के पकड़ रहा हूं।
बाजार म बेच के रुपया पाहूँ अउ दार चाउर बिसाहूँ। ये तो मेरा व्यवसाय है। मैं इसी तरह से जंगल के जो पशु पक्षी हैं इनको अपने जाल में फंसाता हूँ और इनको पकड़कर बाजार में ले जाके बेच देता हूँ और इससे ही मैं क्या करता हूँ, मेरे घर के लिए दाल चावल की आवश्यकता होती है, उसको मैं खरीदता हूँ। यहाँ पर एक शब्द आया है बिसाहूँ। बिसाना से बिसाहूँ बना है। बिसाना मतलब खरीदना, अर्थात इसको बेचूंगा तो मुझको कुछ रुपये मिलेंगे और उन रुपयों से मैं अपने घर परिवार को चलाने के लिए दाल चावल बाजार जाकर खरीदूंगा और इस तरह से मेरा परिवार चलेगा। तो ये मेरा व्यवसाय है, ऐसा शिकारी ने अपनी बातें उस कछुआ से कही। केछुआ कथे, बस अतकेच, छोड़ दे मोर मितान ला, जंगल के कोनो जीव ला मारे ले हत्या लगथे, एला छोड़बे त एकर बदला मा तोला एक ठन बढ़िया चीज देहूं, जेन चीज ला बेच के तोर परिवार बर दार चाउर बिसा लेबे। ऐसा कछुआ ने उस शिकारी के सामने प्रस्ताव रखा। और वास्तव में जंगल के किसी भी जीव जंतु को मारना, ये इससे हत्या लगता है। ये बात कछुआ ने जो कहा बिल्कुल सत्य कहा है। वन्य जीवों की हत्या करना ये कानून की दृष्टि से भी अपराध है। हम सबकी यह जिम्मेदारी है कि हम वन्य जीवों का संरक्षण करें। यदि कहीं पर कोई मारता हुआ दिखाई देता है, कोई वन्य जीवों को यदि सताता हुआ, प्रताड़ित करता हुआ दिखाई देता है, तो उसके विरुद्ध आवाज उठाना ये हम सबका दायित्व है। तो कछुआ ने अपनी बातें कही कि वन्य जीव जंतुओं को मारना, यदि तुम मारते हो तो इससे तुमको जीव जंतुओं को मारने का हत्या लगेगा, इसलिए तुम ऐसा हत्या का पाप अपने सर पर मत लो, इसको तुम छोड़ दो। और इसको तुम छोड़ दोगे तो इसके बदले मैं तुमको एक अच्छी चीज दूंगा, एक ठन मतलब एक अच्छी चीज दूंगा, जेन ल बेचकर, अर्थात उसको बेचकर तुम अपने परिवार के लिए जिस दाल चावल लेने की बात कर रहे हो ना, वो दाल चावल तुम उससे खरीद सकते हो, बिसा सकते हो, ऐसा कछुआ ने उस शिकारी से कहा। शिकारी कहिस, तोर का विश्वास, तुम्हारा क्या भरोसा, तुम कह रहे हो ऐसा, क्या चीज दूंगा, अरे कोई चीज है तो पहले दो, ऐसा शिकारी कह के कहने का आशय था। तो केछुआ उसकी बातों को, उसकी मंशा को समझते हुए पानी के भीतर बुड़ गिस और छिन भर मा एक ठन मोती लान के कथे, तो कछुआ पानी के भीतर गया और वहाँ से एक ठो मोती ले आया और ला करके शिकारी के आगे उसको रख दिया और कहता है, ले एहर मोती आए, बेचबे त खूब पैसा मिलही। तुमको पैसा ही चाहिए था ना, आखिर इस मयूर को पकड़कर तुम क्या करते? बाजार में जाकर बेचते, उससे तुमको पैसा मिलता और उससे तुम अपना दाल चावल खरीदोगे, यही कह रहे थे। तो ये लो मोती और इसको तुम बेच लो और अपना घर परिवार चलाओ, ऐसा कछुआ ने शिकारी से कहा। शिकारी हर मोती ला लेके बड़ खुश हो गए, मंजूर ला छोड़ दिस औ कुलकत घर आइस। कुलकत मतलब खुश होते हुए। देखिए, उनको एक अच्छी कीमती चीज मिल गई, मोती मिल गया जो उस मयूर से भी कीमती था, तो इसलिए वो बड़ा प्रसन्न हुआ। इसलिए कुलकते हुए, प्रसन्नचित्त होते हुए, हंसते कूदते हुए अपने घर आया। शिकारी के दू झन बेटा रहा है, कोंदा और मनसा। शिकारी हर अपन दोनों बेटा ला मोती ला देखाइस, त ओला ले बर दोनों झन झगड़ा होए लगिन। देखिए, घर में इस तरह की स्थितियां होती हैं, जब घर में कोई एक खिलौना आता है या कोई एक मिठाई लाया जाता है तो दो बच्चे यदि घर में हैं तो दोनों दोनों आपस में उस चीज़ के लिए लड़ पड़ते हैं। आप सब भी लड़ पड़ते होंगे ना? हाँ, तो वैसे ही कोंदा और मनसा जो है आपस में उस मोती को लेने के लिए आपस में लड़ पड़े। उनकर मन के झगड़ा ला देख के शिकारी ह सोचिस, मोती ह बड़ कीमती है, एला छोड़त नहीं बने, अउ छोड़त हूँ त घर में झगड़ा है। शिकारी ह असमंजस में पड़ गए, अब इस मोती को मैं कैसे छोड़ दूं यदि घर में मोती की कीमती भी है। अब इस मोती को यदि मैं बाजार में बेचता हूं तो अच्छा दाम तो मिलेगा, लेकिन फिर ये जो बच्चे खेल रहे हैं ये भी असमंजस है, और खेलते खेलते आपस में झगड़ा भी हो रहे हैं, ये भी असमंजस की स्थिति है। इस तरह से वह शिकारी जो है अनिर्णय की स्थिति में आ गया कि अब क्या किया जाए। एक दिन ओही मेर फांदा ला फेर फैलाइस। कहाँ? जहाँ पर पहले वह जाल को फैलाया था जिसमें वह मंजूर अर्थात मयूर फंसा था, वहीं पर एक दिन उन्होंने फिर से फैला दिया। मयूर और कछुआ इस बात से अनजान थे, क्योंकि उन्हें यह विश्वास था कि वो शिकारी के लिए हमने एक अच्छा कीमती मोती दे दिया है, अब वह यहाँ नहीं आएगा, यह उन्हें विश्वास था। इसलिए वे प्रतिदिन जिस तरह से नृत्य किया करते थे वैसे ही वह मयूर जो है वहाँ आकर नृत्य किया करता था। तो जैसे ही वह आया, मंजूर फंद गए। एक पैत प्राण बचे रहिस। अब का होही, केछुआ और मंजूर ला गुने ला पर गए।
देखिए, अब एक बार तो उनका जान बचा था, उनका प्राण बचा था, किंतु अब का हो ही, अब क्या होगा, अब हमारा प्राण कौन बचाएगा, हमारे प्राण कैसे बचेंगे, ऐसा वो मयूर जो है सोचने लगा। केछुआ और मंजूर दोनों गुनेल पड़ गए, अर्थात दोनों के दोनों जो है चिंतित हुए, चिंता करने लगे, सोचने लगे कि अब क्या होगा, क्या किया जा सकता है। मंजूर कथे, मंजूर ने कहा, मयूर ने कहा, मितान ए पैत परान ल फेर बचावो तब बनही बात, ऐसा मयूर ने कछुआ से कहा। केछुआ ला कछु उपाय, केछुआ ला कुछु उपाय सुझत नहीं रहे। कथे, हाँ मितान, तोला बचाए बर गुनत हूँ, ये पैत जान बच गे ता तोला ये ठौर ला छोड़ के जंगल म जाए ला परही, जिहाँ ये शिकारी झन जा सके, जिहाँ ये शिकारी झन जा सके। तो ऐसा कछुआ ने उस मयूर से कहा, अभी तो तुमको बचाना कैसे इसके विषय में सोच रहा हूँ, लेकिन यदि तुम बच गए तब तुमको इस जगह को छोड़कर अब जंगल में जाना पड़ेगा। क्यों जंगल में जाना पड़ेगा? वो इसलिए क्योंकि अब यह शिकारी जान लिया है कि मैं जब भी यहाँ जाल डालता हूँ ये मयूर फंस जाता है, तो हो सकता है इस समय तुम बच जाओगे, लेकिन फिर अगली बार आके ये यहाँ जाल डालेगा। तो इस तरह से बार बार प्राण बचाया जाना जो है, देखिए गलतियाँ होती हैं, हमसे भी गलतियाँ होती हैं, उन गलतियों से सीख लेना ये आवश्यक होता है। तो अब चूँकि दो बार हो गया ये चीज़ें, तो अब इससे हमको सीख लेना है और सीख लेते हुए तुमको इस जगह को छोड़कर जंगल में जो सुरक्षित स्थान है तुम्हारे लिए वहाँ तुमको जाना पड़ेगा, ऐसा कछुआ ने मयूर से कहा। कछुआ ने अपनी बातें आगे कहते हुए कहा, शिकारी के विषय में कहा, वो हर बड़ लालची है, मोती के लालच में घेरी बेरी फांदा ला खेल ही और बार बार तुम उस तरह से फंसते जाओगे, ऐसा कछुआ ने मयूर से कहा, क्योंकि अब उसके मन में लालच आ गया है। केछुआ के गोठ ला सुन के मंजूर ला थोकिन दुख लगिस, फिर सोचिस प्राण बचाए बर मितान के मया ला छोड़ के जंगल बीच जाए ला परही। यदि प्राण को बचाना है तो मितान का जो मोह है इस मोह को छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ यदि मैं रहता हूँ तो मेरे प्राण पर संकट आएंगे और हो सकता है मेरे कारण किसी दिन मितान पर भी संकट आ सकता है। इसलिए मुझको जो अपनी जन्मभूमि है, मातृभूमि है, इस भूमि को छोड़कर जंगल जाना पड़ेगा, ऐसा मयूर ने सोचा। और इस तरह की दोनों की बातचीत चल ही रही थी। अतका मा शिकारी आगे मंजूर ला फांदा मा फंदे देख के कुलक गे, कुलक गे मतलब खुश हो गया, प्रसन्न हो गया। एती केछुआ हर शिकारी ला कथे, देखिए इन दोनों में आपस में बात भी हो रही है। कछुआ जो है जब शिकारी पास में आ गया तब उस शिकारी से कछुआ जो है पुनः कहता है, क्या कहता है, ए शिकारी भाई, मोर मितान ला फंसाए काबर हस? तोला तो महीना भर के खर्चा के पुरता मोती ला दे रहे हूं, ऐसा लालच झन कर, एहर अनियाव आए। ऐसा कछुआ ने उस शिकारी से कहा कि भाई तुमने कहा था कि भरण पोषण के लिए मेरे को चाहिए, खर्चा पानी के लिए चाहिए, तो मैंने तुमको मोती ला के दिया, बहुत कीमती मोती, और महीना भर तुम्हारा खर्चा चले ऐसा। लेकिन तुम तो महीना भर से पहले ही यहाँ आ गए और फिर से मेरे मितान को यहाँ फंसा लिए हो। इस तरह से बार बार तुम्हारा लालच किया जाना ये ठीक नहीं है, ये अन्याय है, ये हम लोगों के साथ में विश्वासघात है, ऐसा करना उचित नहीं है, ऐसा कछुआ ने शिकारी से कहा। शिकारी कथे, तैं तो बात बड़ नियाव के कहत हस, एमा मोर कोती ले कोनो लालच नहीं है। मोती ला देख के मोर दोनों बेटा मन मोती ला ले बर झगरे लगिन, मारा पीटा करे लगिन। ओ मन ला झगड़ा ले बचाए खातिर मोला फांदा डारे बर परिस है। ऐसा शिकारी जो है कछुआ से कह रहा है और आगे कहता है, अब वो इसनेच मोती लान के औ दे दो त मैं हा ये मंजूर ला ढील दे हूं। मोती हा वो इसनेच होना चाहिए, ना घाट ना बढ़। ये शर्त भी उन्होंने, किसने, शिकारी ने कछुआ के सामने रख दिया। वो इसने मतलब वैसा ही एकदम जैसा यह मोती है, पहले तुमने मोती दिया था वो मोती जैसा था, बिल्कुल वैसा ही मोती, ना छोटा ना बड़ा, ना चमक में भी कमी होनी चाहिए, जैसा उतना जितना बड़ा वो है उतना ही बड़ा फिर से मुझको मोती लाकर तुम दो, ऐसा शिकारी ने कछुआ से कहा। अब शिकारी की बातों को सुनकर केछुआ ला उपाय सूझ गए। सूझ गए मतलब उपाय वह जान गया कि अब क्या करना है। वो शिकारी ला कथे, उन्होंने शिकारी से कहा, क्या कहा, शिकारी भैया वो इसनेच मोती लाने खातिर पहली वाले मोती के नाप जोख करे बर परही, तौले बर परही, मैं तोला वो इसनेच मोती दे बर तैयार हूँ। देखिए अब ये बातें केछुआ ने उस शिकारी से कहा, तुम कहते हो वैसा ही मोती चाहिए ना छोटा ना बड़ा, तो मिल जाएगा, लेकिन उसके लिए तुमको क्या करना पड़ेगा, तुम पहले वाला जो मोती है उसको ला के तो दो, मैं देखूं कि वो कितना बड़ा है, छोटा है बड़ा है, कितना वजन का है, ये सब मुझको देखना पड़ेगा। तो इसके लिए तुम मुझको उस मोती को पहले ला कर दो, ऐसा कछुआ ने उस शिकारी से कहा। फिर पहली वाले मोती ला लान के तय मोला दे दो, ये कछुआ ने शिकारी से कहा। अब केछुआ के बात ला सुन के शिकारी के मन कुलक गए, अर्थात वो खुश हो गया, अरे हाँ ये कछुआ मेरी बात मान लिया, अब फिर से वैसा ही एक मोती ला के देगा। और इतना सुनते ही वो उसका मन जो है कुलक गया, अर्थात मन प्रसन्न हो गया, मन में थोड़ी लालच अमा गे।
देखिए, शिकारी के मन में लालच तो आ ही गया था। ओहा केछुआ के बात ल मान गए। वो सोचा कि वास्तव में ये कछुआ जो कह रहा है ठीक कह रहा है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझको कि वो मोती जो घर में रखा हुआ है उस घर से मोती को मुझको लाना है और ला के इस कछुआ को दूंगा, तब ये सही में बराबर तौल कर न छोटा न बड़ा उसी वजन का मोती लाकर मुझको देगा। ऐसा सोचकर फांदा ले मंजूर ला ढील दिस, अर्थात उस फांदा में, जाल में जो मयूर फंसा हुआ था उसको उन्होंने क्या किया, ढीला कर दिया, अर्थात छोड़ दिया। मंजूर उड़िया गे और मोती ला लाए बर घर कोती दौड़ गए। शिकारी जो क्या किया, शिकारी ने उस फांदा से मयूर को ढीला कर दिया, छोड़ दिया, और जैसे इस जाल से वह मयूर छूटता है वह उड़ गया और उड़ कर जाके वो पीपल के पेड़ में जाकर बैठ गया। और वह शिकारी अब मोती को लाने के लिए अपने घर की ओर दौड़ गया, अर्थात दौड़ता हुआ चला गया। दौड़ गया मतलब दौड़ गया, अर्थात दौड़ता हुआ अपने घर गया, जल्दी से जल्दी उस मोती को मैं लाऊं ताकि मुझे दूसरा मोती मिल जाए। ये शिकारी के मन में भावना थी। शिकारी ह मोती लान के केछुआ ला दिस। केछुआ ह मोती ला पानी में फेंक दिस और शिकारी ला कहिस, तैं एक मोती के लेवस नहीं अउ मैं हा दू मोती देवव नहीं। आज तैं बेटा मन के खातिर फांदा डारे हस, काली अपन घर गोसइन के केहे म फांदा डारबे और परन दिन अपन पड़ोसी मन खातिर यही बूता करबे। तोर लालच ह बाढ़ते जाही, तैं लालची भर नहीं हस, विश्वासघाती घलो हस। ऐसा कछुआ ने शिकारी से कहा। देखिए, शिकारी और कछुआ के बीच, बीच में बातें हुई और शिकारी जो है घर गया मोती को लाने के लिए। मोती को ला के जैसे ही कछुआ को देता है, कछुआ जो है शिकारी को, शिकारी से वो मोती को पहले प्राप्त किया और जैसे ही उसके हाथ में आया उस मोती को हाथ में लिया और लेकर के उसने वो तालाब में फेंक दिया। और फिर अब उस शिकारी को सबक सिखाने लगा और कहता है कि तुम लालची हो, आज तुम बेटा के खातिर फांदा डाले हो, कल तुम्हारी गोसाइन अर्थात तुम्हारी पत्नी कहेगी, उसके कारण तुम आकर फिर क्या करोगे, फांदा डालोगे। और परन दिन अर्थात परसों तुम्हारे पड़ोसी अर्थात पड़ोसी लोग भी कहेंगे तो उनके लिए भी तुम मोती लेने के लिए फिर फांदा डालोगे। तो इस तरह से तुम्हारा लालच तो बढ़ता ही जाएगा। और केवल तुम लालची आदमी नहीं हो, ते विश्वासघाती घलो हस, ऐसा कछुआ ने उस शिकारी से कहा। क्यों विश्वासघाती? क्योंकि तुमने महीना भर, हमने तुमको महीना भर के लिए वो मोती लाकर दिया था और तुम महीने भर से पहले ही आ गए और इस तरह से पता नहीं और कितनी बार आगे करोगे, तो इसलिए तुम पर हम भरोसा नहीं कर सकते। विश्वासघाती। प्यारे बच्चों, विश्वासघाती किसे कहते हैं? हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने, विश्वासघाती कहते हैं जो विश्वास को तोड़ देता है, जो विश्वास का हनन करता है, जिस पर हम भरोसा करते हैं वो हमारे भरोसा को, हमारे विश्वास को तोड़ देता है, उस व्यक्ति को हम विश्वासघाती कहते हैं। तो यहाँ पर शिकारी ने कछुआ और मयूर दोनों के साथ विश्वासघात किया था, इसलिए वह विश्वासघाती हुआ। अब ऐसे कही के केछुआ हा पानी भीतरी डुबकी मार दिस, शिकारी हा हाथ रमजत रही गे। तो मयूर तो पहले ही पेड़ पर चल दिया था और कछुआ भी इतना कहा और जल्दी से जाकर वो तालाब में डुबकी मार दिया, अर्थात तालाब में चला गया। और शिकारी अपना हाथ रमजत रह गए। हाथ रमजत रह गए मतलब हाथ रमजना, ये मुहावरा है, इसका तात्पर्य होता है पछताना। वह पछताते रह गया। अब उसके हाथ में एक मोती आया था, वो भी चला गया। मयूर था, वो भी उड़ गया। न कछुआ मिला, न मयूर मिला, न मोती मिला। तो इस तरह से लालच का फल बुरा होता है, यह भी इस लोक कथा पाठ से हमें संदेश मिलता है। प्यारे बच्चों, अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा है, इसके आधार पर आइए कुछ गृह कार्य के प्रश्न मैं आपको देना चाहता हूँ। प्रश्न आप नोट करेंगे। प्रश्न लिखेंगे, मंजूर ह अपन पाँख ल काबर छिदराए रहिस? दूसरा प्रश्न लिखेंगे, मंजूर ह शिकारी के फांदा म कैसे फंदगे? तीसरा प्रश्न लिखेंगे, शिकारी ह मंजूर ल काबर छोड़ दिस? चौथा प्रश्न लिखेंगे, लालच करे के परिणाम का होथे? तो प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ पढ़ा मितानी, और ऐसे ही बहुत से लोक कथा हमारे आसपास प्रचलित हैं। उन लोक कथा के विषय में अपने पालकों से, अपने आसपास जो बुजुर्ग हैं, इनसे हमें पूछकर जानकारी प्राप्त करना है और ऐसे ही किसी लोक कथा के विषय में आप लिखेंगे। साथ ही साथ आप इन गृह कार्य के प्रश्नों को तो हल करेंगे ही, और ऐसे ही किसी एक लोक कथा जो अपने पालकों से पूछकर आप लिखेंगे, ये आप अपने विषय शिक्षक से इसका परीक्षण कराएंगे। प्यारे बच्चों, अभी हमने यह जो पाठ पढ़ा मितानी, इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि विपत्ति के समय धैर्य रखना चाहिए, धैर्य नहीं खोना चाहिए, बुद्धि से कार्य लेना चाहिए और हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए, क्योंकि लालच करने से हमें पछताना होता है, जैसे वह शिकारी पछता रहा था। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ से जो महत्वपूर्ण शिक्षाएं मिल रही हैं, इन शिक्षाओं को भी आप लिखेंगे और शिक्षा ग्रहण करके उसको अपने जीवन में उतारेंगे। यही कामना करते हुए आप सबको मेरा नमस्कार।